Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी ने केले के चिप्स तो ज़रूर खाए होंगे और घर पे भी ट्राई किए होंगे, पर कभी कुछ ना थोड़ी बहुत गड़बड़ी से उतना कुरकुरा और क्रिप्सी नहीं बनता। तो चलिए आज बनाते हैं। तो सबसे पहले आप केले को छील लीजिए, उसका छिलका निकाल लीजिए और जो चिप्स वाला स्लाइसर आता है ना, उससे आप इसको स्लाइसर से स्लाइस निकाल लीजिए। उससे क्या है ना, आपके सारे जो चिप्स है वो इक्वल साइज़ की निकलेंगे। तो आपको एक बार में एक ही केले को करना है, उससे क्या है ना, वो चिपकेगा नहीं और आपके चिप्स है ना वो अलग अलग बनेंगे और बहुत कुरकुरे बनेंगे। तो यहाँ मैंने दूसरे तरीके से भी चिप्स निकाली हैं। इसमें मैंने क्या किया, एक केले को हाफ कर दिया और फिर उससे जो चिप्स वाला स्लाइसर होता है ना, उससे स्लाइस करके हमने निकाल लिया। तो यहाँ मैं दो तरह के चिप्स आपको दिखाऊंगी, एक गोल वाला और एक ये इस तरह लंबे लंबे में। तो तब तक ना वीडियो देखते देखते मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गर्म कर लिया है। आपको फ्लेम एकदम हाई रखना है जब आप चिप्स डाल रहे हो और आपको एक एक करके डालना है। इससे क्या है ना, चिप्स चिपकेगा नहीं और बहुत क्रिस्पी बनेगा। तो ये देखिए मैं इसको फ्राई कर रही हूँ और आपको इस तरह पलटते रहना है और तो उससे क्या होगा ना, आपका एक तरफ जलेगा नहीं और आप बहुत अच्छे से बना पाएंगे। तो ये देखिए मेरा जो मैंने गोल वाला था वो वाला मेरा चिप्स रेडी हो गया है और अब मैं यहाँ पे लंबे वाले चिप्स डालूंगी। तो उसको भी आपको एक एक करके ही डालना है और इसको भी हाई फ्लेम पे करना है। तो जब वो झाग बनना बंद हो जाए ना, तब आप समझ जाइएगा कि आपका चिप्स फ्राई हो चुका है, अब आपको बाहर निकालना है। तो यहाँ ना मैंने मसाला रेडी कर लिया है जो मैं चिप्स के ऊपर स्प्रिंकल करूंगी। तो यहाँ मैंने काला नमक लिया है, लाल मिर्च पाउडर, नॉर्मल नमक जो हम सब्जी में यूज़ करते हैं वो, और चाट मसाला और आमचूर पाउडर। ठीक है, तो इसमें मेजरमेंट कुछ नहीं है, आप सब एक एक चम्मच ले लीजिए, आपका उसी का बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब मैं इसके बाद यहाँ मिक्स कर दूंगी और फिर हम अपने चिप्स पे ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इन सबको मिक्स कर दिया है और ये काफ़ी ज़्यादा है, वैसे यूज़ में तो हाफ ही किया था मैंने। तो यहाँ पे मैंने स्प्रिंकल किया और सच्ची में बहुत ज़्यादा कुरकुरे बना है। मैं आपको आवाज़ इसकी सुनाती हूँ। ये देखिए कितना क्रिस्पी बना है। Thanks for watching.